आदरणीय धामी जी।
दिव्य दिव्य प्रेम सेवा मिशन, जिनका नाम ही दिव्य भी हो और साथ में प्रेम भी हो, तो स्वयं कैसी अनुभूति होती है इस नाम को सुनने से और इसका स्मरण करने से। इस पूरे मिशन को लगातार पिछले उन्नीस सौ सत्तानवे से एक दिन भी रुके बिना लगातार आगे बढ़ाने वाले, जिनको अभी आप सब लोग सुन रहे थे, आदरणीय आशीष जी, हम लोग उनको आशीष भैया भी कहते हैं, और मेरा भी संपर्क उनसे बहुत पुराना है। उत्तराखंड बनने से पहले से आपसे संबंध रहा है और जिस प्रकार की संरचना यहाँ पर हुई है, जिस प्रकार के काम हुए हैं, उसमें मैं यही कहूँगा कि आदरणीय आशीष जी ने अपने को तिल-तिल जलाया है, तिल-तिल जलाया है, तिल-तिल लगाया है, एक क्षण रुके बिना, एक क्षण रुके बिना, एक क्षण विश्राम किए बिना लगातार ऐसे लोगों की सेवा में लगाया। वास्तव में जो एक ऐसा काम था जिसको हम कह सकते हैं कि बहुत आसानी से होने वाला काम नहीं, सबको जोड़ के यहाँ से लेकर पूरे भारतवर्ष के लोग इससे जुड़े हुए हैं, पूरे मिशन से जुड़े हुए हैं। और मैं भी लगातार आपके सानिध्य में रहा हूँ। बहुत सारी चीज़ें आशीष भैया से हम लोगों को सीखने को मिली हैं। आशीष जी, उनके सहयोगी के रूप में संजय जी, पूरे मिशन के हमारे सभी पदाधिकारीगण और आज कार्यक्रम में यहाँ पर उपस्थित हमारे विधानसभा के अध्यक्ष मेरे बड़े भाई और मुख्य सेवक के रूप में चूँकि मुझे जितना भी समय मिला उस समय काल में लगातार मेरा उन्होंने मार्गदर्शन भी किया। विधानसभा में चूँकि आप ही की पूरी ताकत होती है, विधानसभा अध्यक्ष होते हैं तो सभी हैं, तो वहाँ पर आप ही का सब कुछ चलता है। और उस विधानसभा को बहुत, मैं कहूँ कि बिना किसी व्यवधान के जिन्होंने चलवाया और दिव्य प्रेम सेवा मिशन में जैसे वो संरक्षक के नाते काम कर रहे हैं, वैसे ही विधानसभा में भी संरक्षक के नाते आपने अपने दायित्वों को आगे बढ़ाया। आदरणीय प्रेमचंद अग्रवाल जी, इस कार्यक्रम में उपस्थित सभी हमारे वरिष्ठ सभी माताएं, बहनें, हमारी पूज्य माताजी जिनका भी मैंने आते ही यहाँ पर आशीर्वाद लिया और जहाँ दीप प्रज्वलित किए वहाँ लिखा है यह कोई भगवान का मंदिर नहीं, लेकिन इन्हीं के त्याग, साधना, संघर्ष एवं आत्मसंघर्ष के कारण ही भारत में मंदिर हैं। उन सभी को मैं नमन करता हूँ। और <clears throat> चूँकि बड़ा सुंदर आज ये दिन है और बहुत ही, चूँकि कल शिवरात्रि, महाशिवरात्रि का दिन भी है, उससे ठीक एक दिन पहले चूँकि मुझे भी यहाँ पर आकर ऐसा लग रहा है कि मैं किसी बहुत ही ऐसे दिव्य स्थान पर पहुँच गया हूँ जहाँ बिल्कुल अंदर, इसके अंदर प्रवेश करते ही एक अलग प्रकार की अनुभूति यहाँ पर हो रही है। मैं इसके लिए सभी को अपनी तरफ से पूरे मिशन के सभी पदाधिकारियों का, आदरणीय आशीष भैया का, सबका मैं धन्यवाद करता हूँ कि आप सब लोगों ने मुझे भी यहाँ पर आ, मुझे जैसे ही संदेश मिला कि आज कार्यक्रम का इस प्रकार से निमित्त एक वर्ष का अनुष्ठान पूरा हो रहा है, तो उस अवसर पर आकर मैं अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली मानता हूँ। और जिस प्रकार से मिशन काम कर रहा है, जिस प्रकार से लगातार हमारे कुष्ठ रोगियों की सेवा साधना लगातार चल रही है, उसमें जहाँ पर भी एक मैं कहूँ गिलहरी की तरह जहाँ भी कहीं पर उसमें मेरा भी जो भी योगदान होगा, जहाँ पर भी मुझे मिशन के द्वारा कहा जाएगा या आप लोगों के द्वारा कहा जाएगा, मैं कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा रहूँगा। और मेरी कोशिश रहेगी कि हमारा मिशन लगातार आगे बढ़ता रहे। और ये बहुत बड़ी एक प्रेरणा भी है हम लोगों के लिए। बहुत सारे लोग बहुत सारे रास्ते अपनाते हैं, कोई कोई रास्ता अपनाता है, कोई व्यापार अपनाता है, कोई दूसरे प्रकार का अपनाता है, अलग-अलग क्षेत्रों में जाता है, कोई यश वैभव की तरफ जाता है। लेकिन आदरणीय आशीष जी के अंदर सारी चीज़ें एक बड़ा उनका ज्ञान भी है, अनुभव भी है, लेकिन उन्होंने अपने आप को इस क्षेत्र में लगाया। ये हमारे लिए, सब लोगों के लिए एक बहुत बड़ी प्रेरणा है कि किस प्रकार से हमने समाज के लिए अपने आप को समर्पित कर दिया कि तन समर्पित, मन समर्पित और यह जीवन समर्पित। निश्चित रूप से ये हम सब लोगों के लिए प्रेरणा है कि अपने लिए तो हर कोई जीता है, मनुष्य अपने लिए जीता है और जानवर भी जीते हैं, लेकिन उसमें भी श्रेष्ठता तब आती है, उसमें लोगों के लिए, दूसरों के लिए हम उदाहरण तब बनते हैं लोगों के लिए प्रेरणा तब बनते हैं, पाथेय का कारण बनते हैं जब हम स्वयं को गलाते हैं, स्वयं को लगाते हैं। ऐसा उदाहरण आदरणीय आशीष जी ने हमारे सामने प्रस्तुत किया है। मैं तो भगवान से, महादेव से प्रार्थना करूंगा कि महादेव उनके अंदर और शक्ति दें, उनको स्वस्थ रखें, निरोगी रखें, जिससे कि ये मिशन जो यहाँ से प्रारंभ हुआ है, आज पूरे हिंदुस्तान के अंदर ये हमारा जो दिव्य प्रेम सेवा मिशन है, ये लोगों के लिए एक अनुकरणीय उदाहरण भी है। सारे लोग, चूँकि मैं बचपन से उन्नीस सौ नब्बे से, जब से मैं हाई स्कूल में पढ़ता था तब से लेकर मैं हिंदुस्तान भर के सभी हमारे जितने भी प्रकल्प चलते हैं, जितने संगठन चलते हैं, अधिकांश लोगों के सानिध्य में रह के मैंने भी काम किया है। मैंने लखनऊ विश्वविद्यालय में पढ़ाई करी है और उस दौरान से लेकर आज तक जितने लोग भी आशीष भैया हमको मिलते हैं, हर कोई जो है आपका नाम लेता है। और दूसरी बात यह है कि अभी एक हमारे विद्यार्थी जीवन के जो हमारे उस समय के संरक्षक थे, आज वो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में एक बड़े उसमें हैं, मैं <laughs> उनका नाम नहीं लूँगा। तो उन्होंने मुझे कहा कि मैं वहाँ आ रहा हूँ और वहाँ से मिलते हुए फिर आपसे भी मिलूँगा। तो निश्चित रूप से आशीष भैया का एक जो अपना स्थान है और हमारे जो मिशन का स्थान है वो आगे बढ़ता रहे, उसमें जहाँ भी मेरी भूमिका होगी, और मैं अपने बड़े भाई प्रेमचंद अग्रवाल जी की तरफ से भी कह रहा हूँ, उनकी और हमारी जहाँ भी भूमिका होगी, हम लोग जो है इसमें बढ़ चढ़कर भाग लेंगे, आप सबके साथ कंधे से कंधा मिलाकर रहेंगे। आज के इस अवसर पर पुनः मैं सभी का धन्यवाद करता हूँ। कल महाशिवरात्रि है, ये अनुष्ठान है, आप सब लोगों ने इसमें भाग लिया, इसमें अनुष्ठान में अपने आप को समर्पित किया। भगवान जो है आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करें, हमारा मिशन आगे बढ़े, दिव्य प्रेम सेवा मिशन का काम आगे बढ़े, सभी की सेवा का काम आगे बढ़े। यही सब इतना ही कहते हुए अपनी वाणी को विराम देता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।